Hello guys and welcome back to the channel once again. और क्लास नाइन्थ का नंबर सिस्टम जो कि मैथ का है, लेक्चर आज से स्टार्ट हो गया है और डेली वीडियोस आएंगे based on RS Agrawal, NCERT और आर डी शर्मा। ठीक है, तो शुरू करते हैं। आ, हाँ, ये मैं हूँ और ये मेरा चैनल है और और यहाँ पे पढ़ाई होने वाली है। आप गूगल प्ले से हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, जहाँ पे आपको इसके पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे। StudyBae नाम है ऐप का, you can search on it. शुरू करते हैं नंबर सिस्टम, हमारा फर्स्ट चैप्टर है। बहुत ध्यान से समझना, बहुत ही आसान चैप्टर है बॉस। सावधानी हटी दुर्घटना घटी, कॉपी लेके अभी बैठ जाओ। देखो नेचुरल नंबर क्या होता है, जितने भी काउंटिंग नंबर जो डेली बेसिस पे तुम यूज करते हो दे आर नेचुरल नंबर्स। कहाँ से स्टार्ट होते हैं बॉस? वन से ही स्टार्ट करते हो काउंटिंग करना और इन्फिनिटी तक जाते हो। इन्फिनिटी इज सच डैट कि वो जाते चले जाओगे, कभी अंत नहीं होगा उसका, कभी वो रुकेगा नहीं। That is called infinity. Symbol क्या है, ऐसे कुछ करके एट को सुला दोगे तो इन्फिनिटी हो जाएगा। लीस्ट नेचुरल नंबर, सबसे छोटा नेचुरल नंबर बॉस है वन। क्या है बॉस? वन है। ठीक है, तो ये सारी चीजें तुम नाइन्थ में, नाइन्थ के ही हो ऑब्वियसली, एट्थ वगैरह में पढ़ के आए होगे। एग्जाम्पल देख लो, one two three four up to कहाँ तक, जहां तक चले जाओ। इसी तरह होल नंबर है। होल नंबर क्या है, नेचुरल नंबर लिया बॉस और उसमें एक टर्म ऐड कर दिया, क्या, जीरो। जीरो ऐड कर दिया तो वो क्या हो गया, whole number. Least whole number, सबसे छोटा होल नंबर कौन सा होगा, जीरो होगा। Every natural number is a whole number, हर एक नेचुरल नंबर क्या है, होल नंबर है। आगे इंटीजर्स। अब इंटीजर्स का क्या बॉस, देखो हमने क्या किया, हमने बनाया नंबर्स, हम आगे बढ़ते चले गए, लेकिन हमें लेफ्ट साइड भी तो जाना था। Left side in the sense कि जैसे मान लो तुम हो, इसको मैं एक एग्जांपल से समझाता हूँ। तुम्हारा एक दोस्त है जो कि है गोलू, तुम्हारा दोस्त है गोलू और उसका दोस्त है भोलू। ठीक है, भोलू ने गोलू से रुपए लिए, कितने लिए, दस रुपए लिए। तो भोलू के अकाउंट में दस रुपए तो ऐड हो गए और हमें गोलू के अकाउंट से दस रुपए कम करने थे। कम करने थे बॉस, मतलब चले गए वो पैसे। अब गोलू जो है वो कैसे बताएगा कि उसके पास से वो पैसे चले गए, तो वो क्या करेगा, एक साइन शो करेगा माइनस का। वो क्या शो करेगा कि भाई मेरे पास से इतने रुपए कम हो गए, और भोलू क्या शो करेगा, पॉजिटिव सिंबल। यहीं से आया इंटीजर्स। तो इंटीजर्स में हम क्या करते हैं, सारे नेचुरल नंबर्स लेते हैं अलॉन्ग विथ जीरो और नेगेटिव नंबर्स को ले लेंगे तो क्या बन जाएगा बॉस, इंटीजर बन जाएगा। ठीक है, उसके बाद सारे नेचुरल नंबर इंटीजर्स हैं, ध्यान रखना, सारे होल नंबर्स इंटीजर हैं, ये भी ध्यान रखना। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जीरो जो है वो नेगेटिव भी नहीं है और बॉस पॉजिटिव भी नहीं है, इट इज न्यूट्रल, वो किसी के साइड नहीं है। हाँ, जीरो इवन नंबर जरूर है, ज़ीरो इवन नंबर है बट वो निगेटिव भी नहीं और पॉजिटिव भी नहीं है। I hope ये दो मिनट की कहानी समझ में आ गई होगी। इंटीजर्स को नंबर लाइन पर रिप्रेजेंट कैसे करेंगे? नंबर लाइन क्या होती है? एक स्केल टाइप की होती है जिसपे नंबर्स लिखे रहते हैं। एमी फालतू। <laughs> फालतू नहीं लिखे रहते हैं बॉस, ऐसे लिखे रहते हैं। तो उसमें क्या हो गया? ज़ीरो जो सबसे न्यूट्रल है वो सबसे बीच में आएगा, वो क्या होगा? वो एक तरह से तुम्हारा घर होगा। तुम्हारे राइट साइड जो भी नंबर आएँगे वो पॉजिटिव होंगे और तुम्हारे लेफ़्ट साइड जो भी नंबर आएँगे वो क्या होंगे? That must be negative. Numbers कहाँ तक जाएँगे? अप टू इन्फिनिटी। दोनों ही साइड यहाँ पे पॉजिटिव इन्फिनिटी हो जाएगा और यहाँ पे नेगेटिव इन्फिनिटी। हमेशा राइट साइड वाला नंबर अपने लेफ़्ट साइड वाले नंबर से क्या होता है? बड़ा होता है। जैसे minus one is greater than minus two, क्यों? क्योंकि माइनस वन राइट साइड में है। नंबर जो भी राइट साइड में आएगा वो हमेशा क्या होगा? बड़ा होगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, रेशनल नंबर। किसी भी नंबर को पकड़ो बॉस और उसको इस फॉर्मेट में ले आके लिख दो, चाहे होल नंबर पकड़ो, चाहे नेचुरल नंबर पकड़ो, चाहे इंटीजर्स पकड़ो, कोई भी नंबर पकड़ो, पी बाई क्यू के फॉर्म में लिख दो। कंडीशन क्या होनी चाहिए? कंडीशन होनी चाहिए कि q should not be equal to zero. ये इंपॉर्टेंट कंडीशन है। That condition is very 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 much important dude, okay. ठीक है, तो p by Q के फॉर्म में कोई भी नंबर लिख लो, कंडीशन क्या होनी चाहिए? Q जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए। That means numerator कुछ भी हो सकता है बॉस, डिनोमिनेटर को जीरो होना नहीं माँगता है। एग्जाम्पल्स में तुम अपने मन से कुछ भी बना सकते हो, पॉजिटिव नेगेटिव कैसे भी, ठीक है, बस नीचे वाला जो डिनोमिनेटर है that should not be negative, okay, sorry zero, zero नहीं हो सकता, नेगेटिव हो सकता है, सॉरी। अब रेशनल नंबर को नंबर लाइन पे कैसे शो करें? देखो बॉस, नंबर लाइन पे हमने इंटीजर शो किया, एक एग्जांपल उसी से समझाता हूं मैं। वेट फॉर अ मिनट, इसको अलग कर लेते हैं। यूं, ये तो जादू हो गया सर जी। ओके, देखो हम एक काम करते हैं, यहाँ पे क्या ये हमारा इंटीजर है, हम्म, क्या ये हमारा इंटीजर है, ठीक है, ओके। अगर हम यहाँ पे देखें, अगर मैं तुमसे कहूं कि वन बाई टेन, क्या ये रेशनल नंबर है? तुम कहे पी जीरो नहीं है, क्यू जीरो नहीं, पी तो जीरो नहीं है, नहीं क्यू भी जीरो नहीं है, नहीं तो हाँ सर जी रेशनल, ठीक है, रेशनल नंबर है। तो अगर हम इसको बोले कि अगर मैं तुमसे कहूं कि इसको पॉइंट में लिखो तो ये तुम क्या लिख सकते हो, zero point one, zero point one लिख सकते हो कि नहीं? हाँ, अपने मन से बोलना पड़ेगा तुम्हें, क्योंकि तुम्हें मैं नहीं सुन पाऊंगा, ठीक है। अब देखो 0.1, क्या 0.10 से बड़ा होगा? हम्म, क्या 1 से छोटा होगा? हम्म, तो 0.1 कहाँ आ गया? कहीं यहाँ पे आ गया कि 0.1। यही होता है रेशनल नंबर का रिप्रेजेंटेशन। रेशनल नंबर क्या हो गया? एक फ्रैक्शनल नंबर हो गया जो किसी भी नंबर्स के बीच में आ सकता है। That will be depend upon point के पहले डिजिट कौन सा है। ध्यान से सुनना, पॉइंट के पहले यहाँ जीरो है तो मींस ये नंबर जो आएगा ये रेशनल नंबर है और ये जीरो के बाद आएगा। अगर यहीं पे होता है 2.1 तो मींस ये क्या है, पॉइंट के पहले कौन सा नंबर है, 2 है, तो ये जो नंबर आएगा वो टू के बाद कहीं आएगा 2.1। अब इसको तुम पॉइंट में शो कर लो या फिर ऐसे शो कर लो one upon ten, one upon eleven upon ten, कुछ भी शो कर सकते हो। ये तुम्हारे इलेवन नहीं होगा यहाँ पे, टू अपॉन टेन कर लो, ठीक है। ये कुछ भी शो कर सकते हो तुम, बस तुम्हें फ्रैक्शंस का ध्यान देना है। फ्रैक्शंस मींस कि फ्रैक्शन जो भी लिखोगे उसमें समथिंग पॉइंट समथिंग आएगा, समथिंग पॉइंट समथिंग, बस समथिंग समथिंग समथिंग। तो ये पॉइंट के पहले वाला समथिंग क्या है वो इंपॉर्टेंट है, उसी समथिंग के बाद आएगा। जैसे मैंने एग्जांपल लिया 2.1, तो पॉइंट के पहले कौन सा नंबर आया, 2 आया, तो ये नंबर कहाँ होगा, 2 के बाद होगा। यहाँ पे 0.1 आया तो ये नंबर कहाँ होगा, 0 के बाद होगा। धीरे धीरे हम सीखेंगे, बने रहिए हमारे साथ। और जी हाँ, अगर लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किए हो तो पाप लगेगा भाई, पाप लगेगा। क्वेश्चंस करते हैं, क्वेश्चंस से तुम बहुत अच्छे से समझ जाओगे और आसानी से समझ जाओगे। क्वेश्चंस ये रहा आपके स्क्रीन के सामने। पहला क्वेश्चन है, is zero a rational number? Hmm, zero rational number है। आओ रेशनल नंबर की डेफिनेशन फटाक से लिखते हैं भाई। पी का पी बाई क्यू के फॉर्म में होना चाहिए और Q should not be equal to zero. तो देख लेते हैं, जीरो बाई वन भी तो है, जीरो बाई वन क्या हो गया, जीरो हो गया। क्या पी जीरो है? पी जीरो हो सकता है। क्या क्यू जीरो है? नहीं, क्यू जीरो नहीं है। तो yes, zero is a rational number, क्योंकि जीरो को हम जीरो बाई वन के फॉर्मेट में लिख सकते हैं, जीरो बाई हंड्रेड के फॉर्मेट में लिख सकते हैं, जीरो बाई नाइनटी नाइन के फॉर्मेट में लिख सकते हैं। डिनोमिनेटर कहीं भी जीरो नहीं आ रहा है, लेकिन न्यूमरेटर के जीरो की होने की वजह से ओवरऑल सम क्या आ जा रहा है, जीरो। तो जीरो क्या है बॉस, रेशनल नंबर। अगला question, represent each of the following rational number of number line. जल्दी से करेंगे इसको, हमें टारगेट है कि हमें इस पूरे पूरे टॉपिक को 15 से 20 मिनट में कवर कर लेना है। फाइव बाई सेवन, अगेन देखो तुम्हें करना क्या है, डिवीजन देखना है। डिवीजन, अगर 5 को बॉस 7 से डिवाइड करोगे तो पॉइंट आएगा पहले, जी हाँ। ओहो ये कैसे क्या कर रहे हो सर, ओके पॉइंट लगा दो, पॉइंट लगा दिए, यहाँ पे क्या आ गया, जीरो सेवन सेवन या फोर्टी नाइन, क्या आ गया, वन समथिंग आया। एंड अगेन अब ये चलता चला जाएगा, आई थिंक, uh, फिर जीरो आया, सेवन वन या सेवन थ्री, अब ये चलता चला जाएगा, ठीक है। फाइव अपॉन सेवन, ठीक है। पहला तरीका ये देखने का डिवीजन मेथड, डिवीजन करके देख लो। डिवीजन में अगर तुम इसको अगर लिखना चाहोगे तो ये तुम लिखोगे जीरो पॉइंट सेवन वन। ध्यान से देखना, पॉइंट के पहले कौन सा नंबर आ रहा है बॉस, जीरो आ रहा है। क्या है ये, जीरो और वन के बीच में होगा, जीरो और वन बना लो, फिर बाकी बना लोगे तो ठीक, नहीं बनाओगे तो भी ठीक, क्या दिक्कत है, क्या रखा है जिंदगी में, ठीक है। तो हमने जीरो बना दिया, जीरो के बाद ये नंबर आएगा, ठीक है। क्या लिखा है, फाइव बाई सेवन। तो अब हमें यहाँ पे क्या करना, जीरो से वन वाली लाइन को डिनोमिनेटर के बराबर ब्रेक करना है। कम ऑन, फिर से अगर हमारे पास कोई नंबर आया तो हमने क्या किया, उसे डिवाइड करके देख लिया कि पॉइंट के पहले कौन सा नंबर आ रहा है। पॉइंट के पहले जो नंबर आ रहा है उस नंबर के बाद ही उसका रिप्रेजेंटेशन हो पाएगा। दैट्स इट, पहला चीज। दूसरा क्या है कि हमें पता चल गया कि ये जो नंबर है वो कहाँ लाई करेगा, जीरो और वन के बीच में लाई करेगा। डिनोमिनेटर क्या है, सेवन, सेवन है तो इसको हमने सेवन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। सेवन इक्वल पार्ट्स हो गया कि नहीं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात इक्वल पार्ट में डिवाइड हो गया। इक्वल पार्ट में ही डिवाइड करना है बॉस, इक्वल पार्ट में नहीं हुआ तो गलत हो जाएगा। थोड़ा सा मैं इससे कर रहा हूं तो मैं भी थोड़ा डिफरेंस आ सकता है। अब हो गया शायद, ठीक है। तो यहाँ पे हो गया सेवन इक्वल पार्ट्स। अगर मैं लिखना चाहूं तो पेंसिल यूज करके लिखूंगा one two three four five six और सेवन, सेवन पार्ट्स में डिवाइड हो गया, ठीक है। जब सेवन पार्ट्स में डिवाइड हो गया, एक्चुअली काउंटिंग में थोड़ा सा गड़बड़ी हो गया है, यहां से काउंट करेंगे शुरू से, one two three four five six seventh part, ठीक है। सेवन पार्ट जब काउंट हो गया हमारा, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो फिफ्थ पार्ट है उस पे धब्बा बोल देंगे कि भैया यही है, यही है रिप्रेजेंटेशन। वन टू थ्री फोर, ओहो पहले ही वाला काउंटिंग सही था बस। ओके ओके, एक मिनट रुक जाओ। बड़े बड़े शहरों में ऐसी छोटी छोटी मिस्टेक्स होती रहती हैं। सेनोरिटा, देखो काउंटिंग कहाँ से करोगे, फिर से देखो हमने क्या किया, एक काम करता हूँ इसको पूरा मिटा देता हूँ, पेंसिल लेना ही बुरी बात। हमने क्या किया, इसको सेवन इक्वल पार्ट्स में बॉस डिवाइड कर दिया, डिवाइड हुआ सेवन इक्वल पार्ट्स में। अब हम काउंट करेंगे one two three four five six and seven, और ये जो पार्ट होगा, ये जो होगा पार्ट, ये रिप्रेजेंटेशन करे किसका करेगा, फाइव बाई सेवन का। फिर से समझा रहा हूं, जब भी कोई भी रेशनल नंबर आए डिवीजन करके देखो पॉइंट के पहले कौन सा नंबर है बॉस, उसके आगे बढ़ जाना, उसके आगे ही शो करना है। डिनोमिनेटर चेक करना है, यहां डिनोमिनेटर सेवन है तो जीरो और वन को हम सेवन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। नंबरिंग कहां से स्टार्ट होगी, जो पहला लाइन तुम ड्रॉ करोगे वहां से। उसके बाद न्यूमरेटर पे जाना, न्यूमरेटर यहाँ पे फाइव है तो फाइव जहां पे नंबर आ रहा है वही रिप्रेजेंटेशन हो जाएगा फाइव बाई सेवन का। आगे क्वेश्चन, आगे यह क्या है, एट बाई थ्री, जल्दी से डिवाइड करो एट बाई थ्री को, तो क्या हो जाएगा, टू थ्री जा सिक्स एंड पॉइंट क्या आ जाएगा, सिक्स जा एटीन, ठीक है। डिवीजन करने के बाद हमें ये पता चल गया कि हमें किसके आगे जाना है। यहाँ पे पॉइंट के पहले कौन सा नंबर आया है बॉस, टू आया है, तो हमें टू के बाद जाना है, ठीक है, टू के बाद। अब टू के बाद अब वापस से फ्रैक्शन पे आ जाओ, डिनोमिनेटर कितना है, थ्री पार्ट थ्री है और ऊपर कितना है, एट पार्ट है, ठीक है। तो थोड़ा इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करो। मिक्स फ्रैक्शन मतलब इसको हम लोग लिख सकते हैं टू, ठीक है, two by three, two two by three. समझ में आया ये कैसे हुआ?
ये लिखना आना चाहिए तुम्हें टू टू बाई थ्री। देखो एट बाई थ्री ऐसे ही आएगा। कैसे आया, कैसे आया, देखिए सर ये रहा आपका, यहाँ पे लग रहा है पानी गिर गया है, ये रहा थ्री एट सिक्स जा टू। देखो क्वोशंट ये रहा, रिमाइंडर ये ऊपर रहा और जिससे डिवीजन कर रहे हैं वो नीचे आ गया टू टू बाई थ्री। तो मीन्स हमें टू के आगे लिखना है। अब अगेन यहाँ डिनोमिनेटर में देखो थ्री है, मीन्स थ्री इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, वन टू थ्री, और ऊपर क्या लिखा है टू, तो टू वाले कॉलम पे दिखा देंगे ये क्या आ गया एट बाई थ्री और टू टू बाई थ्री। आसान है, आसान है जी हाँ, आसान तो होगा ही। अगेन वही काम हमें करना है माइनस वाले नंबर में। देखो माइनस वाले नंबर को डिवाइड करो फिर से, माइनस को अभी साइड में रख देते हैं, ट्वेंटी थ्री को डिवाइड करो सिक्स, क्यों ऐसे हो रहा है बॉस? जी हाँ, यहाँ पे क्या लिख लो ट्वेंटी थ्री और यहाँ पे सिक्स, सिक्स थ्री जा ये थ्री है, एटीन हो गया, एटीन, एटीन में से घटाओ यार जल्दी, फाइव बचेगा, मतलब हम क्या लिख सकते हैं ये फाइव आ गया, ठीक है। यहाँ पे हम क्या लिख सकते हैं कि ट्वेंटी थ्री बाई सिक्स को हम लिख सकते हैं थ्री होल फाइव बाई सिक्स, ठीक है। क्योंकि माइनस ट्वेंटी थ्री है तो हमें यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा, माइनस, माइनस लगा दिया बॉस। कहाँ है झमेला, तो कहीं है ही नहीं, माइनस है मतलब माइनस थ्री मीन्स जीरो यहाँ पे कहीं आएगा, माइनस वन आएगा, माइनस टू आएगा, और माइनस थ्री के आगे लिखना है, माइनस थ्री और माइनस फोर के बीच में ये नंबर आएगा। रिमाइंडर देखो क्या है, सिक्स है, तो यहाँ पे हमें कितने इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, सिक्स इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया, हो गया कि नहीं। देखो काउंटिंग राइट साइड जब होता था जीरो के राइट साइड तो हम यहाँ से स्टार्ट करते थे, जब जीरो के लेफ्ट साइड होगा तो हम लेफ्ट साइड से स्टार्ट करेंगे, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। तो फाइव वाले पे करना है तो मतलब ये हमारा रिप्रेजेंटेशन हो गया किसका, minus three whole five by six, ठीक है। छः इक्वल डिनोमिनेटर जितने इक्वल पार्ट में डिवाइड किया हमने, और उसके बाद फिर क्या किया, जो न्यूमरेटर में चीजें हैं उसके हिसाब से शो कर दिया। क्या आपको मेरी बात समझ में आ रही है? अगर समझ में आ रही है तो लाइक करना ना भूलें। बाकी ये दोनों हैं 1.3, ये तो बहुत तुच्चा सा है, ये तो तुम लगा ही लोगे, जीरो हो गया, वन हो गया और ये टू हो गया। यहाँ पे एक पॉइंट रखो 1.1, यहाँ पे एक पॉइंट रखो 1.2, यहाँ पे एक पॉइंट रखो 1.3।
और अच्छे तरीके से करने के लिए, अगर और अच्छे तरीके से करना है तो मैं तुम्हें एक और मेथड बता सकता हूँ। 1.3 को हम लिख सकते हैं thirteen upon ten, thirteen upon ten, और इसको हम लोग लिख सकते हैं टेन को वन अपॉन टेन। ये देखो टेन वन या ten plus three thirteen upon ten, means one के बाद लिखना है। ओहो मैं तो गलत कर रहा था बॉस, हाँ ये रहा वन, और वन के बाद हमें करना है क्या, वन के बाद इसको टेन इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। आई थिंक हो गया होगा, one two three four five six seven eight, ओहो एक और बढ़ा लो, एट नाइन, और ये रहा टेन। तो तीसरा वाला जो पार्ट है वो क्या दिखाएगा, थर्टीन अपॉन टेन। ठीक है, तो ये क्वेश्चन तुम्हारा होमवर्क होगा। निगेटिव साइड मतलब लेफ्ट साइड में शो करना है। लेफ्ट साइड मतलब ये हो गया जीरो और ये हो गया माइनस वन और ये हो गया माइनस टू बॉस और ये हो गया minus three. Minus two point के पहले क्या है, माइनस टू मतलब माइनस टू और माइनस थ्री के बीच में कहीं आएगा। तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। फटाक से बढ़ते हैं आगे वाले क्वेश्चन की तरफ। आगे वाले और भयानक क्वेश्चन है, find a rational number between. देखो नंबर लाइन में एक चीज सीखो कि अगर कोई नंबर लाइन है और वहाँ पे कोई जीरो, दो रेशनल, दो नंबर्स के बीच में हमेशा कितने नंबर फिट आ सकते हैं, इनफाइनाइट नंबर्स हो सकते हैं। इसीलिए अगली बार अगर तुम एक नंबर कम पाओ तो उसकी वैल्यू समझना। क्यों? क्योंकि उस एक नंबर के ही डिफरेंस में इनफाइनाइट नंबर्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे तो ये बात समझ में आ गई। जब भी हमें पहला तरीका, जब भी हमें रेशनल नंबर के बीच में, दो रेशनल नंबर के बीच में सिर्फ और सिर्फ एक रेशनल नंबर फाइंड करने को बोले तो हमें सीधा सीधा क्या करना है, हमें दोनों को पकड़ लेना है, टू बाई फाइव को पकड़ना है और प्लस कर देना है थ्री बाई एट को, और होल में क्या कर देना है, वन अपॉन टू कर देना है। कम ऑन, फॉर्मूला देखो, पहला नंबर x मान लो, दूसरा नंबर y मान लो, दोनों को सम करो और उससे क्या कर दो, वन बाई टू मल्टीप्लाई कर दो। आंसर देखो क्या आएगा, one by two boss. Okay, LCM लोगे, एलसीएम कैसे लोगे, यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्सटीन प्लस फिफ्टीन और यहाँ पे क्या हो जाएगा फोर्टी। कैसे लिया मैंने, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन क्या है, जब भी तुम्हें एलसीएम लेना हो तो एलसीएम के झमेले में मत पड़ो बॉस, नीचे वाले डिनोमिनेटर को पहले मल्टीप्लाई करके डिनोमिनेटर में लिख दो। एट फाइव जा क्या हो गया फोर्टी, मैंने एट फाइव जा किया फोर्टी, इतना समझ में आया। और फिर इन दोनों को मल्टीप्लाई करो, एलसीएम लेने की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी, इन दोनों को मल्टीप्लाई करो क्या आ गया सिक्सटीन, यहाँ लिखा, साइन देखो कौन सा है वही साइन यहाँ लगा दो और फिर फाइव थ्री जा फिफ्टीन कर दो। फिर से सुन लो, नहीं तो बैक करके देख लेना। जब भी हमें ऐसे फ्रैक्शंस का सम करना होता है और एलसीएम लेने के बवाल से हम बचना चाहते हैं तो हम क्या करेंगे, डिनोमिनेटर को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, एट फाइव जा फोर्टी उसको डिनोमिनेटर में लिख देंगे, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, एट टू जा कितना हुआ सिक्सटीन, सिक्सटीन यहाँ पे लिखा, साइन अगर प्लस है तो प्लस लगा दो, माइनस है तो माइनस लगा दो, और एट टू जा सॉरी उसके बाद फाइव थ्री या फिफ्टीन। यहाँ समझ में आ गई होगी क्या हो गया, वन बाई टू मल्टीप्लाई करना है, कितना हो जाएगा थर्टी वन अपॉन फोर्टी। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, thirty one upon eighty will be the answer for this. अब ये जो हम निकाल रहे हैं ये तरीका कौन सा है, मीन मेथड। मीन मेथड मतलब क्या हो गया, एकदम बीचों बीच का नंबर आएगा। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर एक इसको एग्जाम्पल के सेंस में समझाया जाए, ठीक है, तो जैसे यहाँ पे कोई नंबर है वन और यहाँ पे कोई नंबर है थ्री, ठीक है, ऑब्वियसली ये भी रेशनल नंबर है क्योंकि अभी हमने पढ़ा है कि सारे नेचुरल नंबर और सारे होल नंबर क्या है, रेशनल नंबर है। तो इनके जस्ट बीचों बीच में जो नंबर आएगा वो क्या आएगा, टू आएगा। कैसे पता, थ्री प्लस वन करेंगे तो फोर आएगा और अपॉन टू कर देंगे, ये जो हम यहाँ पे कर रहे थे तो क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। ठीक है, ये समझने के लिए एक बार कॉपी पे देख लो, वीडियो बैक करके एकदम अच्छे से क्लियर समझ में आ जाएगा। और ये रहा इसका सोल्यूशन। आगे बढ़ते हैं, जल्दी से फटाक से डिले नहीं करते हैं। यहाँ पे भी वही करेंगे। ओहो, ये तो क्वेश्चन ही आपने छोड़ दिया, तो इसको इसको थ्री ही मान लें, तो थ्री भी एक नंबर है। हमें क्या करना है बॉस, एक ही नंबर निकालना है, तो three plus two by five. अच्छा देखो, अब वो वाला मेथड तो हमारा फेल हो गया, नहीं फेल हुआ, यहाँ पे वन लिख सकते हैं, क्या आ जाएगा, वन बाई टू, थ्री फाइव जा फिफ्टीन प्लस टू वन जा टू अपॉन फाइव, क्या हो गया, seventeen upon ten. Seventeen upon ten अगर यहाँ पे केवल थ्री रहेगा तो आएगा। अब साइन से तुमको कोई मतलब नहीं होना चाहिए, साइन तुम्हारा कुछ भी हो, आंख बंद करके एक ही फॉर्मूला लगाना है, minus one plus one by two, और यहाँ पे वन कर दो, ओवरऑल आंसर क्या आ गया, one by two minus two plus one, वही क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वाला लगा रहा हूँ बॉस, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, minus one by four will be the answer. ठीक है, दोनों के बीच में एक रेशनल नंबर यही हो जाएगा। बाकी ये दोनों आपके होमवर्क हैं। साइन से कोई मतलब नहीं होगा, तुम्हें बस x की जगह x रखना है, y की जगह y रखना है। अगर x माइनस है तो माइनस एक्स रख दो, अगर y माइनस है तो माइनस वाई रख दो। यहाँ पे कुछ नहीं सोचना है, बस सीधा सीधा फॉर्मूला लगाना है। प्लस के अंदर ये फाइव है, अगर ओवरऑल देखो तो ये क्या हो जाएगा, one by two minus three by four और माइनस टू बाई फाइव। ये कभी गलत नहीं हो सकता, इसको सॉल्व कर लोगे आंसर आ जाएगा। और ये तो बच्चों का खेल हो गया। अगला देखते हैं, find three rational number between three by five and seven by eight. अब यहाँ पे क्या कर दिया बॉस, तीन रेशनल नंबर बोल दिया। कर तुम उस मेथड से भी कर सकते हो, लेकिन थोड़ा सा गंदा लगेगा, थोड़ा सा गंदा लगेगा। तो करें क्या बॉस, करना कुछ नहीं है, एक और फॉर्मूला तुम्हें सीखना पड़ेगा। अब ये फॉर्मूला तुम देख लो क्या है भाई, थ्री बाई फाइव को तुम लिखे, जुगाड़ है ये, और सेवन बाई एट को तुम लिखे। ठीक है, देखो जो एक कोई ऐसा नंबर पकड़ो, ठीक है, जिसकी, जिसको मल्टीप्लाई करने से दोनों का डिनोमिनेटर सेम हो जाए। कम ऑन, फिर से सुनो, हम दोनों नंबर लिखें और कोई ऐसा नंबर मल्टीप्लाई किए जिसकी वजह से दोनों का डिनोमिनेटर क्या हो जाए बॉस, सेम हो जाए। तो ऊपर एट मल्टीप्लाई करेंगे यहाँ पे तो थ्री एट या twenty four upon five eight या फोर्टी हो गया, और यहाँ पे अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी फाइव अपॉन फोर्टी हो गया। देखा, आसान हो गया। मतलब अब तुम्हें तीन रेशनल नंबर फाइंड करना है, किसके किसके बीच में, ट्वेंटी फोर अपॉन फोर्टी और थर्टी फाइव अपॉन फोर्टी। कितना आसान है, है ना। देखो फिर से सुनो, अगर दो, ये दूसरा मेथड है, दूसरे मेथड में हम कोई एक ऐसा नंबर मल्टीप्लाई करते हैं जिसकी वजह से ये दो क्वेश्चन में गिवन नंबर का डिनोमिनेटर क्या हो जाए बॉस, सेम हो जाए। डिनोमिनेटर सेम हो गया, काम आसान हो गया। देखो कैसे हमने डिनोमिनेटर सेम किया, क्या आ गया इधर ट्वेंटी फोर बाई फोर्टी आ गया और इधर क्या आ गया थर्टी फाइव बाई फोर्टी। तीन नंबर भरने हैं, भर दो, क्या आएगा twenty five by forty, twenty six by forty, आसान है ना, twenty seven by forty, easy, बहुत ज़्यादा इजी हो गया। ठीक है, तो हमें बस एक ऐसा नंबर ढूंढना है जो डिनोमिनेटर को क्या कर दे, सेम कर दे। देखो यहाँ पे भी थ्री बाई सेवन और फाइव बाई सेवन है, इसके अंदर हमको क्या करना है, चार रेशनल नंबर करने हैं। ओहो, अब तीन और पांच के बीच में तो दो ही का डिफरेंस है, तो फिर कोई नंबर चुनो जो मल्टीप्लाई करो तो क्या आ जाए, सेम आ जाए। जैसे थ्री बाई सेवन है और फाइव बाई सेवन है, जनरली जो नंबर होता है वो हम एन प्लस वन, मतलब अगर चार नंबर फाइंड करने होते हैं तो हम क्या मल्टीप्लाई करते हैं, फाइव मल्टीप्लाई करते हैं। दोनों में क्या मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव। देखो इससे ये क्या हो गया, थ्री फाइव जब बॉस क्या हो गया फिफ्टीन अपॉन थर्टी फाइव, और ये क्या हो गया ट्वेंटी फाइव अपॉन थर्टी फाइव। अब हमारे पास दो नंबर आ गया, थोड़ी सी राइटिंग का इशू, हो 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 हो, कोई नहीं कोई नहीं। यहाँ पे क्या आ गया फिफ्टीन अपॉन थर्टी फाइव और यहाँ क्या हो गया twenty five upon thirty five. कितने नंबर घुसाड़ने हैं, चार नंबर लगाने हैं, तो लगा दो, क्या हो जाएगा sixteen upon thirty five, seventeen upon thirty five, eighteen upon thirty five and nineteen upon thirty five. ठीक है, तो दो तरीका सीखा, अगर एक नंबर करने हैं तो दोनों नंबर को प्लस करके अपॉन टू कर दो, अगर चार पांच नंबर करने हैं तो डिनोमिनेटर सेम करने की कोशिश करो। ये नंबर तुम्हें खुद ढूंढना पड़ेगा, ये नंबर तुम्हें खुद ढूंढना पड़ेगा। बस ये ट्राई करो ना कि एक ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करो, जैसे अगर फोर पूछा है तो तुम फाइव से मल्टीप्लाई कर दो, सिक्स पूछा है तो तुम सेवन से मल्टीप्लाई कर दो, दैट्स इट. ठीक है, सिक्स अगेन सिक्स पूछा है, सिक्स पूछा है तो तुम क्या करो, देखो टू को लिख सकते हो टू बाई वन और थ्री को लिख सकते हो क्या थ्री बाई वन। कितना पूछा है, सिक्स पूछा है तो तुम क्या मल्टीप्लाई करोगे सेवन, अगर छह पूछा है तो तुम क्या मल्टीप्लाई करोगे सेवन, और सेवन जैसे ही करोगे तो क्या हो जाएगा फोर्टीन अपॉन सेवन, और ये क्या हो जाएगा ट्वेंटी वन अपॉन सेवन, और उसके बाद भर लो छह number, fifteen sixteen seventeen eighteen nineteen twenty हो गया। ठीक है, अगला five natural number between three by five and two by three ठीक है। ये तीसरे मेथड से आखिरी क्वेश्चन है शायद, ठीक है। हम्म तो थ्री बाई फाइव और टू बाई थ्री देखो करने को यहाँ पे भी ऐसा ही कर सकते हो तुम, क्या? थ्री बाई फाइव लिखे और टू बाई थ्री लिखे, दोनों का डिनोमिनेटर सेम बनाने के लिए हम क्या कर दें, फाइव मल्टीप्लाई कर दें, फाइव मल्टीप्लाई कर दें। कैसे पता चल रहा है सर फाइव मल्टीप्लाई कर दें? देखो, ओहो नहीं फाइव नहीं थ्री मल्टीप्लाई करेंगे इधर, हम्म, इधर थ्री मल्टीप्लाई किए, देखो थ्री फाइव या फिफ्टीन होता है और इधर भी फाइव थ्री या फिफ्टीन होता है, ठीक है। लेकिन पाँच नेचुरल नंबर नहीं हो पाएँगे। कैसे नहीं हो पाएँगे? क्योंकि यहाँ पे थ्री थ्री या नाइन आएगा और यहाँ पे फाइव टू या टेन आएगा, यहाँ पे हम फंस सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए हमें कुछ नहीं करना है, इसका भी बहुत आसान तरीका है, हमें डी निकालना है। डी क्या होगा? दूसरा वाला नंबर अपॉन पहला वाला नंबर, ठीक है, और अपॉन अगर ये फॉर्मूला लगा लो, देखो क्या है ये फॉर्मूला, यहाँ पे y जो हो जाएगा वो बॉस हो जाएगा टू बाई थ्री, x जो हो जाएगा वो हो जाएगा, किधर देख रहा है, इधर देख, किधर तो देख ले, x is equal to क्या हो जाएगा थ्री बाई फाइव, और n जो है वो तुम्हारा हो जाएगा सिक्स। अगर पाँच पूछा है तो n क्या हो जाएगा, सॉरी n पाँच हो जाएगा, अभी फॉर्मूले में लगा n नहीं है बॉस, तो d निकालो, d क्या हो जाएगा two by three, okay, minus three by five, okay, upon n क्या हो गया फाइव प्लस वन। सॉल्व करो इसको, ऊपर ऊपर ले लो, क्या हो गया फिफ्टीन, हम्म गलत मत सोच, फिफ्टीन हो गया, फाइव टू जा टेन, ये चल क्यों नहीं रहा है, फाइव टू जा टेन इंटू नाइन अपॉन यहाँ पे क्या हो गया six, ten upon nine means क्या हो गया वन अपॉन फिफ्टीन, और ये सिक्स भी कहाँ आ जाएगा, इसी में मल्टीप्लाई हो जाएगा, मीन्स क्या हो गया वन अपॉन नाइन्टी। ये हमारा डी आ गया, ठीक है। नंबर कैसे लिखेंगे सर, इतना मेहनत करवा दिया, देखो मेहनत हो गई तो बस इतनी ही मेहनत करनी है बॉस। डी क्या आ गया हमारा वन अपॉन नाइन्टी। तुमको करना कुछ नहीं है बॉस, तुमको बस अब इसको प्लस करते चलना है। पहला नंबर क्या आ गया थ्री बाई फाइव, दूसरा नंबर क्या आ गया three by five plus one upon ninety, तीसरा नंबर क्या आ गया three upon five plus two by ninety, ऐसे भी छोड़ सकते हो कोई दिक्कत नहीं है। चौथा नंबर क्या आ गया three by five plus three by ninety, बस तीन चार पाँच छः ऐसे करते जाना है, जिंदगी में कुछ पाना है और कुछ कर दिखाना है। जी हाँ, तो आसान है, तीन मेथड तुमने सीखे, तीनों में से कोई भी मेथड तुम यूज कर सकते हो। यहाँ पे भी क्या होगा 2.1, 2.1 को बॉस हम क्या लिख सकते हैं 21 अपॉन टेन, ठीक है। 2.2 को हम क्या लिख सकते हैं, 2.2 को हम लिख सकते हैं 22 अपॉन टेन, ठीक है। देखो ये जो अभी इसके पहले वाला फॉर्मूला बताया ये बहुत रेयर यूज करना, कोशिश करना कि तुम वो जो जुगाड़ वाला फॉर्मूला बताया हो ना उसको यूज करना। कितने नंबर भरने हैं 16, एक काम कर दो 21 और 22 में तो 16 डिफरेंस है नहीं, तो कोई एक आसान सा नंबर मल्टीप्लाई कर दो जिसमें मल्टीप्लाई करने में ज़्यादा दिक्कत ना हो।
और ये कोई टीचर काट नहीं सकता है, डरना मत दोस्तों। यहाँ क्या हो गया? हंड्रेड। यहाँ पे क्या हो जाएगा? Two two zero upon hundred. कितने नंबर भरना है? सोलह। भरना चालू करो। पहला नंबर क्या हो जाएगा? Two hundred ten upon hundred. और पेन कलर दूसरा क्या हो गया? Two hundred eleven by hundred. तीसरा टू हंड्रेड ट्वेल्व। टीचर से भाई कह दो खुद भर लो भाई। Two hundred thirteen by hundred, ठीक है। चौथा two fourteen by hundred and so on, भरते जाओ। और लास्ट नंबर क्या लिखने ला? टू ट्वेंटी बाई हंड्रेड, ठीक है। बस कहानी खत्म। वैसे इसमें भी मुझे लग नहीं रहा है भाई साहब कि सोलह नंबर आ जाएँगे। दस से बीस में कितना गैप होता है? दो ही होता है ना, तो यहाँ पे भी नहीं आ पाएँगे। एक काम करो, यहाँ पे एक और जीरो से मल्टीप्लाई कर दो तब आ जाएँगे। ये देखो, यही इसमें बस जुगाड़ लगाना है। एक और जीरो से मल्टीप्लाई कर दोगे अब आ जाएँगे। अब इक्कीस सौ और बाईस सौ में कितने का डिफरेंस है? सौ का। सौ का जब डिफरेंस होगा तो आराम से नंबर आ जाएगा, ठीक है। तो टू वन जीरो वन हो गया, टू वन जीरो टू हो गया, टू वन जीरो थ्री हो गया और टू वन जीरो फोर हो गया। कहानी में बस ट्विस्ट है। अगर ये समझ में नहीं आ रहा है, जुगाड़ वाला मेथड नहीं समझ में आ रहा है, तो वापस से एक बार और जाके जुगाड़ वाला मेथड सीखो। हमें बस दिमाग लगा के कुछ ऐसा नंबर मल्टीप्लाई करना है कि दोनों ही गिवन नंबर का डिनोमिनेटर बस सेम हो जाए। डिनोमिनेटर के साथ साथ जो हम नंबर फिलिंग ये कर रहे हैं, जो नंबर फिलिंग कर रहे हैं बॉस, वो क्या हो, उसमें वो नंबर अट जाए। जैसे अभी हमने हंड्रेड मल्टीप्लाई किया था तो नंबर क्या आ रहा था? टू हंड्रेड टेन आ रहा था बॉस, और टू हंड्रेड ट्वेंटी आ रहा था। दोनों के बीच में गैप है टेन का ही और भरने हैं नंबर कितने? सिक्सटीन। तो वो वाला मेथड फेल हो जाएगा। तो हमने क्या किया, इस वजह से बाद में लेटर ऑन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया। अब नंबर क्या आ गया? ट्वेंटी वन हंड्रेड और ट्वेंटी टू हंड्रेड, मीन्स दोनों के बीच में गैप कितना है? हंड्रेड का, ठीक है। ट्रू और फॉल्स कर लेते हैं जल्दी से जल्दी। चलिए है क्या सारे नेचुरल नंबर होल नंबर हैं? ट्रू। क्या होल नंबर सारे नेचुरल नंबर हैं? फॉल्स। क्या इंटीजर सारे होल नंबर हैं? क्या सारे इंटीजर होल नंबर हैं? फॉल्स। क्या हर एक इंटीजर रेशनल नंबर है? ट्रू। ठीक है, ये खुद इवोल्यूशन करना, क्या सारे रेशनल नंबर होल नंबर हैं? फॉल्स। नहीं है, ठीक है, नहीं है, नहीं है। रिवीजन देखो, रिवीजन में हमने नंबर सिस्टम की स्टार्टिंग की है, नेचुरल नंबर हमने पढ़ लिया है, पॉइंटर लिया नहीं दो, हमने नेचुरल नंबर पढ़ लिया है, होल नंबर पढ़ लिया है, इंटीजर्स पढ़ लिया है और रेशनल पढ़ लिया है, ठीक है। रेशनल के बाद जो अगला टॉपिक होगा डिस्कशन का वो इरेशनल होगा, and later on we will discuss on real number. आज हमने फॉर्मूले कौन-कौन से देखे हैं, तो देखो भाई, अगर एक रेशनल नंबर निकालना हो तो हम क्या करेंगे, दोनों नंबर का सम करके वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। अगर हमें कई सारे नेचुरल नंबर मल्टीप्लाई करना हो तो हमें न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा। जनरली वो नंबर होता है n plus one. N plus one मतलब अगर पाँच नंबर निकालना है तो हम क्या करेंगे, छः से मल्टीप्लाई करेंगे और कोशिश करेंगे कि दोनों नंबर का डिनोमिनेटर क्या हो जाए, सेम हो जाए। और परिस्थितियाँ अगर खराब है और लक है बैड तो हम फॉर्मूला कौन सा यूज करेंगे, ये दूसरा नंबर माइनस पहला नंबर अपॉन जितना नंबर निकालना है उतना। ये जो एग्जाम्पल था वो उसी पर बेस्ड था, इस पे तुम निकाल सकते हो। लेक्चर अच्छा वो लगा होगा तो भाई अपने दोस्तों से कह देना सब्सक्राइब कर लें, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे तो वीडियो की क्वालिटी बढ़ जाएगी, वीडियो की क्वालिटी बढ़ जाएगी तो हम बढ़ जाएँगे, हम बढ़ जाएँगे तो आप बढ़ जाएँगे। Thank you everyone, and you can get the PDF of this chapter on this app. Bye bye.